अगर आप एक फेसलेस चैनल स्टार्ट करके यूएस, यूके और ऐसी कंट्रीज की ऑडियंस को टारगेट करना चाहते हैं तो आपको एक ऐसा चैनल बनाना होगा जिसकी सारी सेटिंग्स भी उसी ऑडियंस के अकॉर्डिंग हो। ये मेरी इस प्लेलिस्ट की फर्स्ट वीडियो है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपने फेसलेस YouTube Channel किस तरह से बनाना है, कौन सी ऐसी सेटिंग्स हैं जो इंपॉर्टेंट है और किन चीज़ों से अवॉइड करना है। ये कंप्लीटली गाइडेड वीडियो होने वाली है जिसके बाद आपको किसी भी तरह की किसी और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरी इस playlist YouTube TikTok automation course में आपको अपनी ऑटोमेशन जर्नी स्टार्ट करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है उन तमाम टॉपिक्स पे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे। आपके चैनल क्रिएशन से लेके आपके thumbnail design, video editing, script writing, even आपने अपना टाइटल भी कैसे लिखना है, इन तमाम टॉपिक्स पे वीडियोस मिल जाएंगे। उसके अलावा अगर आप किसी भी टॉपिक्स पे चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं जिसकी आपको गाइडेंस की ज़रूरत है तो मैं उस पर भी वीडियो बना सकता हूं। आपने करना सिर्फ ये है कि आपने मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। इसके लिए आपने गूगल पे आ जाना है और यहाँ पे आपने कोशिश करनी है कि आप एक न्यू जीमेल अकाउंट क्रिएट कर लें, लेकिन अगर आपके पास कोई ओल्ड जीमेल अकाउंट भी है तो चैनल उस पर भी बन जाएगा, लेकिन I suggest you कि आप एक new Gmail, fresh Gmail account बनाएं। तो आपने सिंपली यूट्यूब पे आ जाना है। यहाँ से आपने इस कॉर्नर पे अपनी इस पिक्चर पे क्लिक कर लेना है और क्रिएट अ चैनल पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप कोई नाम दे दें, लाइक मैं एबीसी लिख देता हूँ और उसके बाद मैं क्रिएट अ चैनल पे क्लिक कर देता हूँ। आपका चैनल बन गया है। अब आपने इसकी सेटिंग्स करनी है, इसका नाम, इसकी सारी चीज़ें चेंज करनी है। आपने कस्टमाइज चैनल पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपने सबसे पहले बेसिक इन्फो में आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपने अपने चैनल का नाम डिसाइड करना है। चैनल का नेम आपको बताया कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो आपने कोशिश करनी है ऐसा नाम रखें जो आपकी नीच से बिल्कुल अलाइन कर रहा हो। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर डिटेल वीडियो बनाऊं कि आप अपने चैनल का नाम किस तरह से डिसाइड करेंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो इसके लिए मैं आ जाऊंगा चैट जीपीटी पे। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक प्रॉम्प्ट लिख के रखी है ताकि आपका और मेरा टाइम बच सके। तो मैंने इसमें कहा है कि मुझे अपनी एक स्केरी स्टोरीज पे मैं चैनल बनाना चाह रहा हूँ, तो मुझे उसके रिलेटेड नेम सजेस्ट करो, क्योंकि हमारा ऑटोमेशन चैनल है तो मैंने स्केरी स्टोरीज की नीश सेलेक्ट की है। तो यहाँ पर उसने मुझे काफ़ी सारे नाम दे दिए हैं। वैसे तो मैं अगर मैनुअली सर्च करूँ नेम किस तरह से मैं करता हूँ तो उस पर मैं डिफरेंट तरह के नेम्स निकाल के उनके सिनोनिम्स निकालता हूँ, देन उसको मैच करता हूँ, देन उसके बाद उसकी नीश मैच करता हूँ ताकि मुझे कंप्लीट आइडिया हो सके। अगर आप चाहते हैं कि इस पर ट्यूटोरियल आए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं इस पर बनाऊंगा। इस वक्त के लिए मैं इस वर्ड को और इस वर्ड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। लाइक क्रीपी आर्ट्स के नाम से मैं चैनल बनाना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्रीपी आर्ट्स। उसके बाद मुझे अपना हैंडल यहाँ से एडजस्ट करना है। अब यहाँ पे मैंने अपना हैंडल एडजस्ट कर लिया है। वो कह रहा है कि ऑलरेडी इस पे एक चैनल बना हुआ है, तो मैं क्रीपी 426 की जगह पे 0426 कर देता हूँ। अब चैनल नेम में और हैंडल में क्या डिफरेंस है? चैनल नेम बेसिकली आपका फ्रंट पे शो होने वाला नेम है और हैंडल आपके यूआरएल में ऐड होने वाला आपका नेम है, आपके चैनल का हैंडल है। अब आ जाते हैं इस चैनल की डिस्क्रिप्शन पे कि आपने डिस्क्रिप्शन कैसे ऐड करनी है। तो उसके लिए आपने सिंपली क्या करना है, आपने यूट्यूब पे आ जाना है, यहाँ पे आपने सर्च कर लेना। लाइक मैं स्केरी स्टोरीज पे बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे सर्च कर लूंगा स्केरी स्टोरीज।
अब मैंने जैसे स्केरी स्टोरी सर्च किया तो यहाँ पे मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए हैं। तो मैंने इन तमाम जितने भी यहाँ पे ऑप्शन हैं इनको मैंने एक नोटपैड पे लिख लेना है। लाइक सबसे पहला वर्ड है हॉरर स्टोरीज इन हिंदी, मैं यहाँ पे हॉरर स्टोरीज इन इंग्लिश करूँगा। उसके बाद सेकंड कीवर्ड आता है आपका हॉरर स्टोरी। मैंने सिंपली हॉरर एस सी लिखा है तो मेरे पास काफ़ी सारे कीवर्ड्स आ गए हैं। इनमें से जो कीवर्ड्स मुझे सूट कर रहा है मैंने वो कॉपी कर लेना है। उसके बाद एक वर्ड आता है क्रीपी स्टोरीज, तो मैं वो भी ट्राई कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने आठ नौ कीवर्ड्स उठा लिए हैं। आपने इन तमाम कीवर्ड्स को यहाँ से कॉपी कर लेना है। वैसे तो आपने इनसे बेहतर कीवर्ड्स उठाने हैं, मैंने ज़रा जल्दी में जो भी मुझे मिले मैंने वो उठा लिए। आपने चैट जीपीटी पे आ जाना है और यहाँ पे अपने कीवर्ड्स पेस्ट करके आपने इसको कहना है write a small YouTube channel description using these keywords. तो आपको वो डिस्क्रिप्शन लिख देगा। आप इस डिस्क्रिप्शन को उसके बाद थोड़ा बहुत एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के बाद आप सिंपली क्या करना है, आपने अपने चैनल पर आके इसको पेस्ट कर देना है। इसको पेस्ट कर दें, यहाँ पे आपके वो चैनल का नेम कह रहा है, आपने वो ऐड कर देना है लाइक। उसके बाद आपने इसके अंदर कोई एडिशन या कोई कोई चीज़ माइनस करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। उसके बाद आप ये चीज़ लाजमी ऐड करें फॉर कोलैब्स। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है फॉर कोलैब्स कॉन्टैक्ट अस, मैंने अपनी जीमेल ऐड कर दी है, ये लाजमन ऐड करें। और ये वाली जीमेल आपने चैनल वाली नहीं ऐड करनी, इससे काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी थ्रेट्स होते हैं, आपको चैनल हैक हो सकता है और काफ़ी सारी इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं। आपने कोशिश करनी है कि ये वाली जीमेल आपने नहीं ऐड करनी, आपने कोई और जीमेल ऐड करनी है। तो मैंने यही जीमेल ऐड कर दी अपनी, मेरी ये एक जीमेल है जो मैं ऑफिशियली यूज़ करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप अपने लिंक्स ऐड कर सकते हैं। मैं ज़्यादातर रिकमेंड करता हूँ कि आप अगर यहाँ पे चैनल बना रहे हैं, यहाँ पे वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, तो कोशिश करें कि उसका एक इंस्टाग्राम अकाउंट बनाएं, एक टिकटॉक आईडी बनाएं, उसके बाद एक अदद आप फेसबुक आईडी बनाएं, उन सब पे अपलोड करें। और अगर टिकटॉक की बात करें तो टिकटॉक ने तो पे करना भी शुरू कर दिया और टिकटॉक बहुत अच्छी अमाउंट पे करता है। सिर्फ आपने करना यह है कि आपने एक मोनिटाइजेबल अकाउंट बनाना है। अगर उसमें आपको इशू आ रहा है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करें, मैं आपको फ्री में गाइड करूंगा कि आप टिकटॉक का मोनिटाइजेबल अकाउंट किस तरह से फ्री में बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप वो भी ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे भी ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे भी अपने लिंक्स ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने अकाउंट का नाम लिखेंगे और यहाँ पे उसका यूआरएल पेस्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे अगेन आप ईमेल ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप ब्रांडिंग के सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे आपसे कहेगा प्रोफाइल पिक्चर ऐड करें, बैनर ऐड करें और वीडियो वाटरमार्क ऐड करें। अगर प्रोफाइल पिक्चर की बात करें तो आपने सिंपली अगेन चैट जीपीटी पे आ जाना है। यहाँ पे इसको मैंने कहा है कि provide the prompts to generate the profile picture of this type of channels from a text to image generator tool. उसे मुझे ये एक डिटेल प्रॉम्प्ट दे दिया है, इसको मैं एडिट भी कर सकता हूँ, मैनुअली भी मैं जनरेट करा सकता हूँ, लेकिन मैं इसको यूज करूंगा। यहाँ पे एक टूल है, बहुत अमेजिंग टूल बिंग का, कॉपी लूट इमेज जनरेटर, आपने इस पे आ जाना है और सिंपली वही प्रॉम्प्ट पेस्ट करके यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। आपकी इमेजेस सिर्फ चंद सेकंड्स में जनरेट हो जाएंगी। यहाँ से कोई भी इमेज आपको पसंद आती है, आपके पास मल्टीपल ऑप्शन है, मुझे ये पसंद है, ये आपने सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने सिंपली चैट जीपीटी पे अगेन आ जाना है। मैंने इसको कहा है कि मुझे यूट्यूब बैनर के लिए भी प्रॉम्प्ट चाहिए, तो इसने मुझे ये प्रॉम्प्ट दे दी है। इसको मैं यहाँ से सेम टू सेम कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। आपने अगेन क्रिएट पे क्लिक करना है। इसने देखें different types of banners add कर दिए हैं और ये इसने बनाए तो अच्छे हैं, लेकिन इसने उसका साइज कोशिश अपनी तरफ से की है, लेकिन ये प्रॉपर एडजस्ट नहीं होगा। आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने इसको ले आना है CANVA में। एक यहाँ पे आपने सर्च कर लेना है यूट्यूब बैनर और इस तरह का कैनवास आ जाएगा। आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है और इस इमेज को यहाँ पे अपलोड कर लेना है। जैसे ही आपकी इमेज यहाँ पे अपलोड हो जाए उसके बाद आपने इसको एडजस्ट कर लेना है set as an image background के तौर पर। अब यहाँ पे आपका बैकग्राउंड ये बन चुका है। उसके बाद आप इस पे अपना स्लोगन का या किसी भी तरह का कोई टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और टेक्स्ट ऐड कर देता हूँ, like your hours are creepy. उसके बाद मैं इस पे कैपिटल लेटर्स अप्लाई कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे इस तरह से एडजस्ट कर देता हूँ। अब उसके बाद आप इस पे डिफरेंट इफेक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं। लाइक मैं ये इफेक्ट अप्लाई कर देता हूँ। उसके बाद मैं इसकी सेटिंग्स, थिकनेस इसकी चेंज कर सकता हूँ और भी यहाँ पे मेरे पास काफ़ी ऑप्शंस हैं, यहाँ पे वो मैं देख सकता हूँ। टेक्स्ट भी अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर लें, अगर नहीं करना चाहते तो ना करें। एलिमेंट्स में आके आप सब्सक्राइब का बटन ऐड कर सकते हैं किसी भी तरह का, अगर आपको वो ऐड करना तो वो यहाँ से ऐड कर सकते हैं और अगर मुझे नहीं करना तो that's fine. आपने सिंपली शेयर पे आना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है और एज एन जेपीजी इसको डाउनलोड कर लेना है। अब वापस आपने यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपने जो इमेज डाउनलोड किया है वो यहाँ पे अपलोड कर लेनी है। मैंने ये इमेज डाउनलोड किया है, इसको एडजस्ट कर लेना है। अगर इसको छोटा या बड़ा आपने एडजस्टमेंट के साथ करना है तो आप कर सकते हैं। आपने डन पे क्लिक करना है, ये अब डन हो जाएगा। उसके बाद आपने बैनर अपलोड कर देना है। लाइक ये मेरा बैनर है। अब यहाँ पे वो मुझे शो करा रहा है कि आप इसको किस तरह से लेके आना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे इसको इस तरह से लेके आना चाहता हूँ। ये मेरा व्यू है ऑल डिवाइसेस पे, ये मेरा डेस्कटॉप व्यू है और ये मेरा टीवी व्यू है। I hope so कि आपको इसका आइडिया हो गया होगा कि इसमें किस तरह से ये व्यू करेगा। तो मैं डन पे क्लिक करूंगा तो आपका बैनर भी इस पे लग चुका है ऑलमोस्ट। यहाँ पे आप सब्सक्राइब का बटन ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा आप अपनी किसी भी तरह की कोई इमेज आप ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे यूट्यूब का लोगो ऐड कर दिया है। अब यूट्यूब का लोगो यहाँ पे शो होगा। अब यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ कस्टम स्टार्ट में सिर्फ आए या इंटायर वीडियो में आए या एंड ऑफ द वीडियो में आए, तो इसको इंटायर वीडियो पे ही सिलेक्ट कर देते हैं। ये बिल्कुल छोटा सा साइड पे शो होता है वाटरमार्क की तरह। ब्रांडिंग की जो जितनी भी सेटिंग्स है वो हो चुकी हैं। उसके बाद आपने लेआउट में आ जाना है। यहाँ पे आपने बताना है कि आपकी कोई वीडियो स्पेसिफिकली जो आपने अपलोड की हुई है, अगर किसी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आपका चैनल विजिट करे तो उसको कौन सी वीडियो शो हो, और अगर किसी ने सब्सक्राइब किया तो उसको कौन सी वीडियो शो हो। यहाँ से आप अपने सेक्शन को एडिट कर सकते हैं। लाइक आप फॉर you में कोई सेक्शन को एडिट कर सकते हैं, इसको डिलीट करना चाहें तो यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। आपकी जो फेमस वीडियोज हैं वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास मल्टीपल ऑप्शन हैं, आप उनको ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपने सिंपली पब्लिश पे क्लिक करना है तो ये सारा कुछ पब्लिश हो जाएगा। अब आते हैं उस मेन डिफरेंस पे जहां पे आके ऑटोमेशन और एक फेस वाला चैनल या लोकल चैनल आपस में डिफरेंट होते हैं। तो आपने इन सेटिंग्स के ऑप्शन पे आ जाना है और इनको बहुत ध्यान से आपने देखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने सी मैटर नहीं करती, आप पीकेआर कर दें या यूएसडी कर दें, लेकिन आई प्रेफर कि आप यूएसडी ही रखें। चैनल के इस वाले सेक्शन में आ जाना है आपने। यहाँ से आपने अपनी कंट्री ऑफ रेजिडेंस, आपने जिस कंट्री में रहते हैं वही करनी है। अदरवाइज आपको सम टाइम जब अगर आपका चैनल हैक हो जाए या किसी तरह का कोई इशू आ जाए, सिक्योरिटी थ्रेट आ जाए, या आपकी जब यूट्यूब वेरिफिकेशन करता है तो वहाँ पे आपके लिए काफ़ी इशू बन जाता है अगर आपका कंट्री ऑफ रेजिडेंस और यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ कंट्री आपका सेम ना हो। उसके बाद आपने कीवर्ड पे आ जाना है। अब आपने कीवर्ड कहाँ से उठाने हैं, आपने सिंपली ये कीवर्ड्स ऑलरेडी जो निकाले हुए हैं इन कीवर्ड्स को एक एक करके आपने यहाँ पे पेस्ट कर देना है। सबसे पहले आपने अपने कीवर्ड्स में अपना नाम चैनल का लाजमी ऐड करना है। इसी तरह से आपने बाकी भी सारे कीवर्ड्स ऐड कर देने हैं। अब आते हैं एडवांस सेटिंग्स में। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन शो हो रहा होगा, ये आपको बताता है कि आपका कंटेंट आया कि किड्स के लिए तो नहीं है, आपने यहाँ से वो सिलेक्ट करना है। मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप इसको नो पे सिलेक्ट करें, क्योंकि किड्स कंटेंट इस वजह से सजेस्ट नहीं किया जाता है क्योंकि उसका एड रेवेन्यू बहुत कम है, यानी कि आपको काफ़ी सारे व्यूज़ आते हैं उसके बाद भी आपकी जो इनकम है वो बहुत कम होती है। उसके बाद आप अपने क्लिप्स को अलाउ करना चाहते हैं किसी को कि वो यूज़ कर लें या नहीं, तो आप इस पर चेक कर सकते हैं। उसके बाद फीचर एलिजिबिलिटी में यहाँ पे आके आप अपनी वेरिफिकेशन कर सकते हैं, लाइक आप अपना फ़ोन नंबर से वेरीफाई कर सकते हैं अगर आप 15 मिनट से ज़्यादा की वीडियो अपलोड करना चाहते हैं। उसके बाद आप कस्टम थंबनेल ऐड करना चाहते हैं, लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं, तो आपने सिंपली इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास से फ़ोन नंबर मांगेगा, उस फ़ोन पे कोड आएगा, यहाँ पे आपने अपना नंबर ऐड करना है और वो कोड बाद में आपने एंटर कर देना है और आपका फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन हो जाएगी। Within the two to three minutes आपका ये एलिजिबल हो जाएगा। अगर इस वाले सेक्शन की इस थ्री एडवांस सेटिंग फीचर की बात करें तो इसमें आप या तो वेरिफिकेशन करेंगे, वीडियो वेरिफिकेशन करेंगे, या वैलिड आईडी से वेरिफिकेशन करेंगे, या दो तीन माह काम करें, आपकी अगर चैनल हिस्ट्री अच्छी है तो ये ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाएगा। इसकी हेल्प से आप डिफरेंट तरह के ये तमाम इसके बेनिफिट्स लिखे हैं कि अगर आप एलिजिबल होते हैं तो आप ये ये काम कर सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं अपलोड डिफॉल्ट्स में। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप चाहते हैं कि आप जब वीडियो अपलोड कर रहे हो तो कुछ चीज़ें ऑटोमेटिकली यूट्यूब की तरफ से ही ऐड हुई हुई आए तो आप यहाँ पे वो ऐड कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे HASHTAGS ऐड कर सकता हूँ, जैसे लाइक क्रीपी आवर्स का मैं टैग ऐड कर देता हूँ। उसके बाद मैं हॉरर स्टोरीज का एक टैग ऐड कर देता हूँ। इस तरह से तीन चार टैग्स आपने लाजमी ऐड करने हैं जो आपकी हर वीडियो में है, और वो टैग ऐड करने हैं जो सर्चेबल हो। इसको अनलिस्टेड ज़रूर कीजिएगा ताकि आप कोई भी वीडियो किसी भी वक्त पे अपलोड कर रहे हैं तो कभी भी डायरेक्टली पब्लिक ना हो और उस पर अगर कोई कॉपीराइट या किसी तरह का कोई इशू आ रहा है तो वो आपको इधर ही पता चल जाए। उसके बाद यहाँ पे टैग्स आप ऐड कर सकते हैं कि आप कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो उसमें कौन से टैग्स हैं जो परमानेंट टैग्स आए हैं, तो आप यहाँ पे वो ऐड कर सकते हैं। लाइक मैं कुछ परमानेंट टैग्स ऐड कर रहा हूँ, क्रीपी आवर्स के नाम से एक टैग ऐड कर देता हूँ। कोशिश करें कि अपने चैनल्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें इस तरह से। उसके बाद अपनी नीश का ज़रूर ऐड किया करें, स्कैरी स्टोरीज लाइक मैं लिख देता हूँ, दो तीन ऐड कर दें। उसके बाद बाकी manually on the spot add कर दिया करें। उसके बाद परमिशन के ऑप्शन में अगर आएँ तो आप इनवाइट पे अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप किसी की भी ईमेल ऐड करके उसको डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्सेस दे सकते हैं, लाइक मैनेजर एक्सेस दे सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसके पास क्या क्या ऑप्शंस होंगे। अगर आप एडिटर एक्सेस देते हैं तो उसके पास ये फला फला ऑप्शन होंगे। आपने सिंपली क्या करना है, यहाँ पे ईमेल ऐड करनी है, उसके बाद आपने डन पे क्लिक कर देना है और इसको सेव कर देना है। उसके बाद कम्युनिटी की अगर बात करें तो ये बेसिकली लाइव जो आते हैं उनके लिए है स्पेसिफिकली कि आपने किन वर्ड्स को ब्लॉक करना है और मॉडरेटर्स वगैरह आपने कैसे ऐड करने हैं, और मेरा ख्याल है ये अभी आपके काम की चीज़ नहीं है। उसके बाद डिफॉल्ट्स में इसी तरह से इसकी सारी सेटिंग्स है। उसके बाद एग्रीमेंट आ जाता है, इसको आप रीड कर सकते हैं और उसके बाद आपने सेव पे क्लिक करके अपनी सेटिंग्स को सेव कर लेना है। आपका चैनल ऑलमोस्ट रेडी है। आपका चैनल आप देख सकते हैं कि आपको इस तरह से शो हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके चैनल का नाम है, चैनल का हैंडल शो हो रहा है, उसके बाद आपके चैनल की डिस्क्रिप्शन लिखी है, ईमेल लिखी है। यहाँ पे क्लिक करने से आपकी ईमेल शो होती है। कोई भी आपका चैनल विजिट करेगा यहाँ पे उसको वीडियो शो होंगी और इस तरह से आपकी सारी सेटिंग्स हो जाएगी चैनल की। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आप चैनल किस तरह से क्रिएट करेंगे, सारी सेटिंग्स बताई हैं, किन चीज़ों से आपने अवॉइड करना है वो सारा कुछ बताया है और हर वो इंपॉर्टेंट सेटिंग बताई है जो आपके लिए ज़रूरी है। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है, बहुत आसान है। आई होप सो कि आपको इस ट्यूटोरियल की समझ आई होगी। अगर आपको ट्यूटोरियल पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। उसके अलावा मेरी इस प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। इस प्लेलिस्ट में मैंने तकरीबन वो स्ट्रैटेजीज डिस्कस की हैं आपको जो पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेंगी। मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से मैंने ट्राई की हैं, ये बहुत कमाल की स्ट्रैटेजीज हैं। आई रिकमेंड यू कि आप एक दफ़ा इस सीरीज़ को ज़रूर विजिट करें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि आने वाली बहुत सारी वीडियोस ऐसी हैं जो यकीनन आप मिस नहीं करना चाहेंगे।